Hey guys, this is boy Aman और आज की वीडियो में हम लॉन्च करने वाले हैं एक नया C plus plus D S algorithm course. इसका मेन फोकस ये होगा कि यार आपकी प्लेसमेंट रिलेटेड जितनी भी कंपनीज आती हैं उन्हें आप फोड़ सको, चाहे बड़ी से बड़ी कंपनी हो या छोटी कंपनियां हो। इसके अंदर यार हम दो फेजेस के अंदर इसे लॉन्च कर रहे होंगे। जो फेज वन होगा वो टोटली प्लेसमेंट ओरिएंटेड होगा कि भाई वो सत्तर घंटे का पढ़ के आप किसी भी कंपनी को फोड़ सको। जो फेज टू होगा वो टोटल कोडर्स के लिए है यार कि हमें तो कॉम्पिटेटिव coding में और डेप्थ में जाना है, कूदना है, ठीक है, आप प्लेसमेंट से आगे जा रहे हो वहाँ पे, तो वो फेज़ टू में हम अपलोड कर रहे होंगे। ये जो कोर्स आपका बनाया गया है यार, ये पांच फैकल्टी द्वारा बनाया गया है, जिसमें से दो Microsoft की हैं, एक Google का है, एक आरसीसीएम का है, ठीक है, एक जीएस की है। और सिमिलरली आपका वेबडी का जो कोर्स है यार उसके अंदर भी फाड़ो बंद है, ठीक है, जी सॉक उसने फोड़ रखा है। तो इस कोर्स के अंदर यार आप यहाँ पे जैसे देख सकते हो, हमने सबसे पहले इंडेक्स बना रखा है। एक आपको ब्रीफ ओवरव्यू दे देता हूँ जहाँ पे हमने हर एक सब टॉपिक क्या पढ़ाने वाले हैं। मार्केट के अंदर यार अगर कोई तुमसे बीस हज़ार लेता है, तीस हज़ार लेता है, पचास हज़ार लेता है, चाहे लाख रुपए ले ले, वो इतना लेवल का कॉन्टेंट नहीं डाल सकती। हमने क्वालिटी प्रोडक्शन में एनिमेशन इंट्रोड्यूस करी है जो इंस्टीट्यूट्स नहीं करते हैं, जिससे कि आपको थ्योरी कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी हम ज़्यादा सॉल्व कर रहे होंगे। फेज़ टू हमने इंट्रोड्यूस इसलिए किया जिससे कि कॉम्पिटेटिव कोडर्स जो हैं, जिन्हें प्लेसमेंट से आगे जाके पढ़ना है, उन्हें भी हम सेटिस्फाई कर रहे हों, ठीक है। नीचे अगर आप देखे आओगे तो सारे जितने भी हैं आपके टॉपिक्स हमने कवर किए हैं। ये आपको मैं इंडेक्स थोड़ा सा बस ओवरव्यू दिखा रहा हूँ यहाँ पे। और, और नीचे आओगे तो भाई फिर मतलब हम पागल ही हो गए, ठीक है। तो ये वाले जो टॉपिक्स हैं यार ये आते भी नहीं हैं, पर फिर भी हमने डाल दिए हैं। तो कॉन्सेप्ट हम समझ रहे होंगे यार एनिमेशन के माध्यम से। उसके बाद हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कुछ नोट्स मिल रहे होंगे जिसमें आपके एडिशनल एक्सरसाइजेज होंगी या फिर आपके नोट्स होंगे उस वीडियो से रिलेटेड। तो शुरुआत करते हैं शानदार कोर्स का। रियल लाइफ में अगर हमें किसी व्यक्ति से कोई काम कराना होता है तो एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हम उसे देते हैं जो कि एक कम्युनिकेशन लैंग्वेज के माध्यम से दिया जाता है। जैसे कि अगर मैं और आप अभी बात कर रहे हैं तो हम हिंदी लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, हम इंग्लिश में भी बात कर सकते हैं। पर अगर हमें एक कंप्यूटर या लैपटॉप या मोबाइल डिवाइस से काम करवाना है तो हमें सबसे पहले कम्युनिकेट करना होगा। अब अंग्रेज़ी और हिंदी तो यार इसे समझ में आती नहीं, इसे समझ में आता है binary which is zero and one. भैया ज़ीरो वन ही क्यों? इसलिए यार क्योंकि हमारे लैपटॉप और कंप्यूटर इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस होते हैं। और क्या मैं बोल सकता हूँ कि यार जब सर्किट के अंदर करंट जा रहा होगा तो उसे हम प्लस वन से रिप्रेजेंट कर दें, और जब सर्किट के अंदर कोई करंट नहीं जा रहा तब हम उसे ज़ीरो से रिप्रेजेंट कर दें। या फिर इसे ऐसे समझो कि जब डिवाइस हाई वोल्टेज डिटेक्ट कर रही है तो उसे प्लस वन से रिप्रेजेंट करती है, या फिर जब लो वोल्टेज डिटेक्ट कर रही है तो उसे हम ज़ीरो से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऐसे में मान लो कि ज़ीरो से नाइन जो हमारे रियल लाइफ में डेसिमल्स होते हैं, ज़ीरो को we can represent with zero in binary, decimal का one we can represent with one in binary, decimal का three we can represent with one one in binary, decimal का four we can represent with one double zero in binary, और इसी प्रकार से हम आगे जाते जाते हैं।
ऐसे ही A B C D E F G special characters, जितनी भी चीज़ें हैं हम उन्हें ज़ीरो और वन के कॉम्बिनेशंस में कंप्यूटर को समझा सकते हैं। अब ऐसे में आपके दिमाग में एक चीज़ आएगी, भैया ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, कल को मुझे अगर दो नंबर का एडिशन भी करना है 53 प्लस 72, तो इसको तो ज़ीरो वन लिखने में ही बहुत समय लग जाएगा। तो मैंने कहा यार यहाँ पे हमारी अंदर आती हैं हाई लेवल लैंग्वेजेस जो कि हमें हेल्प करती हैं। कैसे? इस कोर्स में जो हाई लेवल लैंग्वेज हम सीख रहे हैं वो है C++। तो C++ में हम अपना code लिखते हैं यार, और वो कंपाइलर अंदर एक बैठा होता है जो कि उस C++ code को बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता है, जो कि कंप्यूटर को समझ में आता है। तो जनाब यहाँ से शुरुआत होती है हमारे coding सफ़र की। अब आपने बातें करना तो सीख लिया, हमें उसे कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस भी देने हैं। इंस्ट्रक्शंस देने के लिए यार हमें प्रोग्राम करना पड़ेगा। So we are using C plus plus as a language to give commands और instructions to the computer to perform something. क्या ये चीज़ हमें समझ में आ रही है? एक एग्जाम्पल लेते हैं। अब डे टू डे लाइफ में अगर मुझे कोई काम एग्जीक्यूट कराना है तो हमें उसके लिए एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस देते हैं, जिसे हम अभी एक Flowchart से समझेंगे। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा, स्टार्ट। मुझे कुछ रॉ मटेरियल चाहिए जैसे कि मैगी, मसाला और पानी। उसके बाद कुछ बर्तन चाहिए जिस और एक स्टोव चाहिए जहाँ पे मैं गैस जला सकूँ। नेक्स्ट स्टेप होता है कि हम पानी, मैगी और मसाला उस बर्तन के अंदर डालते हैं। उसके बाद हम उसे बॉयल करते हैं और हम बार बार बीच में चेक करते हैं कि क्या मैगी बन गई है। अगर मैगी नहीं बनी होती तो हम कहते हैं चलो और बॉयल करो, और अगर मैगी बन गई है तो हम बोलते हैं चलो अब गैस बंद करो। उसके बाद अब खाते हैं, सर्व करते हैं मैगी, और हमने एग्जिट कर दिया अपना Flowchart. सिमिलरली जब आप कंप्यूटर को कोई code समझाना चाहते हो तो code लिखने से पहले यार हम उसे एक Flowchart के माध्यम से समझते हैं, जिससे कि हमें पता चले कि ओके रियल लाइफ से कंप्यूटर्स कितना सेम हमारा सिमिलर कम्युनिकेशन यहाँ पे हो रहा है। Find the sum of any two given numbers. सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे, हमें दो नंबर चाहिए, तो क्या मैं यूज़र से दो इनपुट ले लूँ, नंबर वन एंड नंबर टू। उसके बाद मुझे उनका एडिशन करना है, तो मैं एक sum equal to num one plus num two, यहाँ पे सम मेरा एक नया वेरिएबल है जिसके अंदर इन दोनों की एडेड वैल्यू स्टोर हो रही होगी। उसके बाद हम प्रिंट करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, आउटपुट दिखाना चाहते हैं अपने डेस्कटॉप पे ऊपर, तो क्या मैं बोल दूँ print sum. Similarly pseudo code क्या होता है, जैसे कि हमने यहाँ पे ये Flowchart बनाया है, इसी को जब हम स्टेप वाइज लिखते हैं कि पहले आपने स्टार्ट किया, फिर आपने इनपुट लिया, फिर आपने कैलकुलेट किया सम, फिर प्रिंट सम किया, फिर एग्जिट किया, इसे हम बोलते हैं Pseudocode. अब थोड़े अच्छे एग्जाम्पल देखते हैं।
तो अब हम देखने वाले एक और question to make a flow chart and pseudo code. And हमारा क्वेश्चन ये है कि we have to find the maximum of three given numbers. तो Flowchart के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे इनपुट ए बी सी, ठीक है। ए बी सी हमारे तीन नंबर्स हैं जिनमें से हमें उनका मैक्सिमम फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे यार, सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे किन्हीं भी दो नंबर्स को, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कंपेयर कर लिया ए और बी को और मैं चेक करूँगी कि क्या ए मोर देन बी है।
तो ये जो है ये हमारा क्या है, डिसीजन बॉक्स, जिसमें हम कंपेयर कर रहे हैं। तो डिसीजन बॉक्स के दो आउटपुट हो सकते हैं, या तो येस या फिर नो। तो अगर ए मोर देन बी हुआ तो हमें मिल जाएगा येस। तो येस पे फिर जाके हम चेक करेंगे कि क्या ए सी से भी बड़ा है। अगर सी से भी बड़ा है तो मतलब हमारा ए मैक्सिमम हो गया, तो हमने ए को प्रिंट कर दिया। अगर ये यहाँ पे ए सी से बड़ा नहीं होता, मतलब कि ए बी से तो बड़ा है लेकिन सी ए से भी बड़ा है, तो हमारा सी मैक्सिमम हो गया, है ना। तो हमने यहाँ पे सी जो है प्रिंट कर दिया। अब यहाँ पे वापस आते हैं इस तरफ, सेम चीज़ चल रही है इस तरफ भी। अगर ए लेस देन बी हुआ तो यहाँ पे हम येस की जगह हम नो वाली साइड आ जाएंगे, है ना। और फिर यहाँ पे हम कंपेयर करेंगे बी और सी को। अगर बी सी से भी बड़ा हुआ तो हम प्रिंट कर देंगे बी, और अगर नहीं तो हम प्रिंट कर देंगे सी, एंड लास्ट में एग्जिट। तो यार ये हो गया हमारा flowchart to check the maximum of three numbers. यहाँ पे एक ये नई चीज़ देखी है आपने कि डिसीजन बॉक्स क्या होता है। और अगर आप इसका Pseudocode देखें, Pseudocode में भी हम यही चीज़ कर रहे हैं, start and then read A B and C and then compare if A is more than B. अगर ये है तो आप क्या करो, फिर ए और सी को कंपेयर करो। If A is more than C then print A, वरना एल्स का मतलब वरना प्रिंट सी। और यहाँ पे अगर ये चीज़ ट्रू नहीं होती है तो हम यहाँ इस वाले एल्स में आएंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बी को कंपेयर करेंगे सी से, और अगर ये ट्रू आता है तो हम प्रिंट कर देंगे बी, और अगर ये फॉल्स आता है तो हम प्रिंट कर देंगे सी एंड एग्जिट। ठीक है, तो अब देखते हैं एक और क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन है कि हमें फाइंड करना है कि if a given number is prime और नॉट। तो प्राइम नंबर्स आप लोगों को पता होंगे, प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके सिर्फ दो डिवाइजर्स होते हैं, एक वो नंबर खुद और एक वन। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, हमें बताने के लिए कि कोई नंबर प्राइम है या नहीं, हमें सारे नंबर से उसे डिवाइड करके देखना पड़ेगा, है ना। अगर किसी भी नंबर से वो पूरा डिवाइड हो जाता तो मतलब कि वो नॉन प्राइम है, और अगर वो नहीं होता तो मतलब कि वो प्राइम है। अब बात आती है कि हम कहाँ से कहाँ तक चेक करें। तो हम चेक करना स्टार्ट करेंगे टू से, क्योंकि वन से तो डिविजिबल हो गई है ना। तो हम स्टार्ट करेंगे टू से। तो मैंने क्या किया, रीड कर लिया एन सबसे पहले अपना नंबर, और डिवाइज़र उसमें मैंने अपनी वैल्यू डाल दी टू। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं डिसीजन बॉक्स में चेक करूँगी कि क्या divisor is less than N. तो जो मैंने पूछा था आपसे कि कहाँ तक हम चेक करेंगे, हम चेक करेंगे लेस देन एन तक, है ना, क्योंकि एन से तो अगेन एन डिवाइड करेगा ही, तो हमें उससे पहले तक चेक करना, टू से लेकर उस नंबर से पहले तक चेक करना है कि क्या कोई नंबर एन को डिवाइड कर रहा है कम्प्लीटली या फिर नहीं।
तो यहाँ से अगर ये येस आ जाता है हमारे पास, तो अब हम क्या करेंगे, हम एन को डिवाइड करेंगे डिवाइज़र से, ठीक है। और ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं परसेंटेज साइन, ये हमें देता है रिमाइंडर। तो अगर हमारा एन को डिवाइज़र से डिवाइड करने पर रिमाइंडर आ जाता है ज़ीरो, तो मतलब कि हम येस की तरफ जाएंगे तो हमारा जो नंबर है वो नॉन प्राइम होगा, है ना, क्योंकि कोई नंबर जो है एन को कम्प्लीटली डिवाइड कर रहा है तो it is a non prime, तो विल प्रिंट नॉन प्राइम। और अगर ऐसा नहीं होता है, ठीक है, अगर हम नो पे आ जाते हैं तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम डिवाइज़र को वन से इंक्रीमेंट कर देंगे, उसमें वन ऐड कर देंगे। जैसे हमने टू के लिए चेक किया पहले, फिर उसके बाद हम चेक करेंगे थ्री से, ठीक है, और फिर फोर से एंड सो ऑन। ये कब तक करेंगे, जब तक divisor is less than N. जैसे ही वो इक्वल टू एन हो जाएगा तो हमें पता चल जाएगा कि भाई हमने सारे नंबर से डिवाइड करके देख लिया है एन को और वो किसी भी नंबर से डिविजिबल नहीं है, तो मतलब कि प्राइम नंबर है। तो यहाँ पे हम प्रिंट कर देंगे प्राइम एंड देन एग्जिट, ठीक है। यहाँ पे अगर इसका आप Pseudocode देखें तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, we are reading n, we taking divisor is equal to two and while divisor is less than n, जब तक डिवाइज़र लेस देन एन है तब तक हम क्या कर रहे हैं, हम चेक कर रहे हैं कि क्या n is divisible by divisor. अगर हाँ तो हम क्या कर देंगे, प्रिंट कर देंगे नॉन प्राइम और यहीं पे अपना जो फंक्शन है उसको ख़त्म कर देंगे, अपने प्रोग्राम को ख़त्म कर देंगे। और अगर ऐसा नहीं होता है तो एल्स में हम जाएंगे और हम क्या करेंगे, डिवाइज़र को इंक्रीमेंट कर देंगे वन से। और ये जब ख़त्म हो जाता है, जो हमारा ये वाला लूप है, ठीक है, यहाँ पे आप देखिए ये हमारी एक साइकिल क्रिएट हो रही है, एक लूप क्रिएट हो रही है, है ना। तो ये जो लूप है हमारा जब ये ख़त्म हो जाएगा तो हम प्रिंट कर देंगे प्राइम, क्योंकि अगर ये लूप में से कहीं से भी बीच में एंड नहीं हुआ, अगर ये लूप पूरा कंप्लीट हो रहा है तो इसका मतलब कि कोई भी नंबर एन को डिवाइड नहीं कर रहा है and it is a prime number, तो so will print prime number and exit, ठीक है। तो ये हो गया to check if a given number is prime और नॉट। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि print all prime numbers till n. हमने देख लिया कि एक नंबर के लिए हम कैसे चेक करते हैं कि वो प्राइम है या नहीं। अब हमें क्या करना है, एन तक के जो भी प्राइम नंबर्स हैं वो प्रिंट करने हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम हर एक नंबर देखेंगे जो कि एन से छोटा है और उसको देखेंगे कि वो प्राइम है या नहीं। अगर वो होगा प्राइम तो उसे प्रिंट कर देंगे, अगर नहीं होगा तो नेक्स्ट नंबर के लिए चेक करेंगे और ये हम करते रहेंगे जब तक हम एन तक नहीं पहुंच जाते। तो इसका Flowchart देखिए आप, यहाँ पे हमने स्टार्ट किया पहले और हमने इनपुट ले लिया अपना नंबर एन। अब हम क्या करेंगे, हम जो है स्टार्ट करेंगे टू से, ठीक है, क्योंकि टू हमारा पहला प्राइम नंबर होता है, तो टू से हम स्टार्ट करेंगे और हम चेक करेंगे कि ये जो नम है, ये जिसको हमने टू वैल्यू दी है, क्या वो मोर देन एन है।
क्योंकि हमें कब तक चेक करना है, हमें चेक करने हैं नंबर सारे जब तक वो less than equal to n हो। तो जैसे ही मोर देन एन हो जाएगा तो हम एग्जिट कर जाएंगे, ठीक है। तो अगर नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम एक डिवाइज़र ले लेंगे, ठीक है, जिसको हमने वैल्यू दी टू, और हम चेक करेंगे कि क्या वो नम से कम है। अगर हाँ है तो नम से डिवाइड करके देखेंगे उस डिवाइज़र को, ठीक है। तो आप ये वाला जो लूप देख रहे हैं, आप ये वाला लूप वही है जो हमने लास्ट वाले क्वेश्चन में लगाया था, it's the exact same one. और ये लूप क्या कर रहा है, ये हमारा चेक कर रहा है कि नम है वो एक प्राइम नंबर है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर यहाँ से हमारा जो रिमाइंडर आता है डिवाइड करके नम को डिवाइज़र से, अगर वो ज़ीरो नहीं आता तो हम क्या करेंगे, डिवाइज़र को प्लस वन कर देंगे और हमारा लूप जो है ये चलता रहेगा। अगर यहाँ पे जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो आ जाता है, ठीक है, जो नम है उस वो डिवाइड हो जाता है किसी पर्टिकुलर नंबर से, तो मतलब कि हमारा num is not a prime number, क्योंकि किसी नंबर से पूरा डिवाइड हो रहा है ना। तो हम यहाँ पे क्या आ जाएंगे, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, नेक्स्ट जो नम है उस पर जंप कर जाएंगे, ठीक है। तो जैसे ये हमने पहले टू के लिए चेक किया तो हमें पता चल गया कि वो वो तो प्राइम है। चलो हमने फोर के लिए चेक किया, ठीक है, फोर का हमें मिल गया कि टू जो है फोर को डिवाइड कर रहा है। तो हम क्या कर देंगे, हम यहाँ से बाहर निकल के और num is equal to num plus one कर देंगे, तो फिर फाइव हो जाएगा नम। और फिर हम दोबारा चेक करेंगे कि क्या नम एन से कम है या इक्वल टू है। अगर है तो हम सेम चीज़ रिपीट करेंगे, अगर नहीं तो हम एग्जिट कर जाएंगे अपना, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरी चीज़ कि यहाँ पे अगर पूरा लूप जो है ये ख़त्म हो जाता है और जो डिवाइज़र है वो नम के इक्वल हो जाता है, इसका मतलब कोई भी नंबर जो है वो नम को डिवाइड नहीं कर पाया पूरा और num is a prime number. तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, हमें प्राइम नंबर्स को प्रिंट करना है, है ना, तो हमने प्रिंट कर दिया नम को एंड then हम जंप करेंगे to the next num and then again we'll check कि वो एन से ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे पास एक ये बड़ा लूप है, ठीक है, जहाँ पे हम सारे नंबर्स जो हैं टू से लेके एन तक को चला रहे हैं और उसके अंदर एक छोटा लूप है, इस बड़े लूप के अंदर एक छोटा लूप है जहाँ पे हम चेक कर रहे हैं कि कोई भी नम प्राइम है या नहीं। तो ये हो गया Flowchart और Pseudocode में आप देख लीजिए, यहाँ पे हम वही चीज़ कर रहे हैं कि read n take num is equal to two और जब तक num is less than equal to n तब तक हम क्या करेंगे, हमारा ये वही, ये जो लूप है इसके अंदर वाला पार्ट ये वो है जिसमें हम चेक करेंगे कि वो नम प्राइम है या नहीं। तो हमने डिवाइज़र ले लिया टू, और जब तक डिवाइज़र लेस देन नम है तब तक नम को देखो कि वो डिविजिबल है क्या डिव से। अगर नहीं तो हम क्या करेंगे, अगर है तो हम क्या कर देंगे कि नेक्स्ट नंबर पे मूव ऑन कर जाएंगे, तो num is equal to num plus one कर देंगे। और अगर नहीं है तो हम डिवाइज़र को इंक्रीमेंट कर देंगे, div is equal to div plus one कर देंगे। और जब ये वाला वाइल लूप ख़त्म हो जाएगा, इसका मतलब कि जो हमारा नम है वो प्राइम है, तो हमने प्रिंट कर दिया नम और फिर नेक्स्ट नंबर पे जंप कर गए, एंड हो गया, एग्जिट। तो ये हो गया हमारा flowchart and pseudo code to tell all the, to print all the prime numbers till n.
तो VS code डाउनलोड के, करने के लिए पहले हमें कंपाइलर डाउनलोड करना पड़ेगा, इसलिए हम कंपाइलर मीन जी वी डाउनलोड करेंगे 64 या 32 bit according to the architecture. इस लिंक सोर्सफोर्ज डॉट नेट पे जाके हम इसका अपना वर्जन डाउनलोड कर लेंगे जो भी सुटेबल है। डॉट ई एक्स ई फाइल डाउनलोड होगी, इसे सेटअप कर लेंगे। लास्ट में पाथ चेंज कर सकते हैं या फिर सेम रहने दे सकते हैं। मैं सी प्रोग्राम फाइल्स में ही रखूँगी इसे, क्योंकि मैं जब एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करूँगी तो यही पाथ इंक्लूड करने वाली हूँ उसमें। मैं लास्ट नेम चेंज कर दूँगी इसका। इंस्टॉलेशन कंप्लीट करने के बाद हमें एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करना है। इसके लिए सर्च बार में एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करेंगे। पाथ में सिंपली जो हमारा लोकेशन है मीन जी वी 64 बिट का, उसका बिन फोल्डर ऐड करना है और ये पाथ ऐड करने के बाद हम VS code install कर सकते हैं। डाउनलोड होने के बाद लिंक को इंस्टॉल कर लेंगे, जैसे इंस्ट्रक्शन दिए हैं वो फॉलो करके। कुछ चेंज नहीं करना है, यहाँ पर ये अपने आप पाथ वेरिएबल में ऐड कर देगा। एक बार ये काम हो जाए तो हम एक सिंपल सा code लिखते हैं VS code में हेलो वर्ल्ड का। यहाँ से आप एक्सटेंशंस एंड प्लगइन्स ऐड कर सकते हैं। एक्सटेंशंस पे जाके मैंने C++ की प्लगइन्स इंस्टॉल किए, code रनर और सी C++ इंटेंसी इंटेलिजेंस का ये code लिखते हैं।
रन करके देखेंगे, यहाँ हमारा प्रिंट हो गया हेलो वर्ल्ड।
अब हम देखने वाले हैं कि इस सॉफ्टवेयर को हम इंस्टॉल कैसे करते हैं। सबसे पहले हम टर्मिनल खोलेंगे। टर्मिनल में टाइप करेंगे जी प्लस प्लस, जो कि C++ का एक कंपाइलर है। अभी आपसे परमिशंस मांगेगा तो इसमें इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है उन्हें एक्सेप्ट करेंगे। अभी हमारा सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो रहा है, तो बगल में हम क्या कर लेते हैं, VS code को इंस्टॉल कर लेते हैं तब तक जब तक ये डाउनलोड हो रहा है। तो VS code को इंस्टॉल करने के लिए हम Google क्रोम खोलेंगे और सर्च करेंगे। जो सबसे पहला सर्च रिजल्ट आया उसे खोलेंगे और मैक वाला वो सेलेक्ट करेंगे। अब जैसे कि हमारा इंस्टॉल हो रहा है, अब इस फोल्डर को खोलेंगे, इसे एक्सट्रैक्ट करेंगे और फिर इंस्टॉल करेंगे। हमारा VS code और हमारा कंपाइलर भी इंस्टॉल हो चुका है। सबसे पहली चीज़ जो हम करेंगे, हम एक फोल्डर बना लेंगे। हम एक न्यू फोल्डर बनाते हैं हेलो वर्ल्ड नाम का। हमारी VS code की एक नई स्क्रीन खुल गई है जहाँ पे हमारा हेलो वर्ल्ड फोल्डर दिखा रहा है। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, एक नई फाइल बना लेते हैं। तो बेसिकली इस फाइल का कुछ नाम दे देते हैं, जैसे main dot C P P. और अब हमें क्या करना है कि C++ का प्रोग्राम चलाने के लिए दो तीन एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है अपने VS code में। तो सबसे पहली एक्सटेंशन के लिए हम यहाँ पे C++ टाइप करेंगे और यहाँ पे हमने इंस्टॉल पे दबा और ये इंस्टॉल हो गई। अब प्रोग्राम को रन कराने के लिए code रनर इंस्टॉल करेंगे और ये भी अपना इंस्टॉल हो गया। अब हम जाएंगे वापस अपनी फाइल पे जहाँ पे हम code लिख रहे थे। अब हम चेक कर लेते हैं कि अपना इंस्टॉलेशन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो बेसिकली एक हेलो वर्ल्ड C++ का प्रोग्राम लिख के देख लेते हैं कि काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। यहाँ पे रन कराने का ऑप्शन आ रहा है तो हम नॉर्मली रन पे क्लिक कर देंगे। जैसा हम देख रहे हैं कि अब हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया, क्योंकि VS code में जब भी हम प्रोग्राम को रन कराते हैं तो हमें पहले उसे सेव करना पड़ता है और फिर जाके रन कराना पड़ता है। हम देखने वाले हैं कि लास्ट टाइम जो हमने VS code install किया था यानी विजुअल code स्टूडियो, उससे हम कैसे दिखने में थोड़ा अच्छा बना सकते हैं। तो बेसिकली इसके लिए हम क्या करते हैं कि जो अपनी स्क्रीन है उसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। एक साइड अपन code लिखेंगे और बगल वाली साइड में हमारा इनपुट आउटपुट के ब्लॉक्स होंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, बेसिकली व्यू पे जाएंगे, सबसे पहले एडिटर लेआउट पे जाएंगे और जो टू कॉलम्स है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो टू कॉलम सेलेक्ट होकर क्या होगा, हमारी जो स्क्रीन होगी दो पार्ट्स में अपनी स्प्लिट हो चुकी है। तो फिर हम दोबारा गए एडिटर लेआउट पे और फिर जाके हमने स्प्लिट डाउन कर दिया। तो जो बेसिकली हमारा राइट साइड वाला स्क्रीन था जो स्प्लिट हुआ है उसे हमने फर्दर दो पार्ट्स में तोड़ दिया। अब हम क्या करेंगे कि जो ऊपर वाला पार्ट है उसमें इनपुट की फाइल बना देंगे और नीचे आउटपुट की फाइल बना देंगे। तो जो हमारा प्रोग्राम जो बेसिकली इनपुट लेगा वो इनपुट वाली फाइल से लेगा और जो आउटपुट प्रिंट करेगा वो आउटपुट वाली फाइल में डालेगा। तो हम क्या करते हैं, हमने राइट साइड टॉप पे क्लिक करा और कंट्रोल एन दबाया बेसिकली नई फाइल खोलने के लिए। तो हम एक फ़ाइल बना लेते हैं हम input dot T X T नाम की।
सेम चीज़ हम नीचे वाले में करते हैं और आउटपुट डॉट टी एक्स टी नाम की फाइल बना लेते हैं। अब जब हमारी दो फाइल बन चुकी है तो अब यहाँ पे हम अपना इनपुट डाल सकते हैं जो भी हमें डालना है, और यहाँ पे हमारा आउटपुट आ जाएगा। तो बेसिकली क्या करना पड़ता है कि हमें थोड़ा code लिखना पड़ता है जिससे जो कंपाइलर है उसे पता लग सके कि मुझे इस फाइल से इनपुट लेना है और इस फाइल में मुझे आउटपुट करना है। तो अब हम वो code देख लेते हैं। तो बेसिकली लिखते हैं कि सबसे पहली लाइन में हम हेडर फाइल को इंक्लूड करेंगे। तो हेडर फाइल हो गई हमारी आईओ स्ट्रीम। अगली लाइन में हम लिखते हैं यूजिंग नेम स्पेस एस टी डी। फिर हमारा मेन वाला ब्लॉक शुरू हुआ, ठीक है, और एंड में हम लिखते हैं रिटर्न ज़ीरो। अब बीच में जो आपको लाइन्स लिखनी पड़ेगी जिससे कंपाइलर को पता लग सके, तो उसके लिए बेसिकली ये लाइन होती है। ये क्या करना है आपको एग्जैक्टली याद कर लेना है, और जितनी बार हम प्रोग्राम लिखेंगे तो यही लाइन सेम टू सेम आपको लिखनी होगी। तो ये एक, एक तरीके से बिल्कुल याद कर लो अभी फ़िलहाल के लिए। आगे जाके हम देखेंगे कि इसका लॉजिक क्या है और ये कैसे काम करते हैं। तो मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ कि कैसे हम यहाँ पे इनपुट लिखते हैं राइट साइड पे और कैसे उसके करस्पॉन्डिंग आउटपुट आता है। तो अपन क्या करते हैं कि दो इंटीजर ले लेते हैं और उनका सम प्रिंट कराते हैं। तो मान लो दो इंटीजर है हमारे ए और बी, तो सीन ऑपरेटर से हमने उनका इनपुट ले लिया और फिर उनका सम प्रिंट करा दिया ए प्लस बी। ये हमने स्टोर करा, सेव कर दिया अपना प्रोग्राम। इनपुट में दो नंबर डाल दिए टू और थ्री, और फिर जो है हमारे प्रोग्राम को रन करा दिया। तो आप देख सकते हैं कि आउटपुट डॉट टी एक्स टी में अपना आउटपुट आ गया जो कि आना चाहिए फाइव, टू प्लस थ्री को ऐड करके बेसिकली फाइव आएगा, तो फाइव हमारा आउटपुट में आ रहा है।
Guys, it's time for a brain teaser now. तो ब्रेन टीजर्स कई बार इंटरव्यूज में भी पूछे जाते हैं और वैसे भी हमें प्रैक्टिस करते रहने चाहिए to improve our analytical thinking. तो आज का Brain Teaser ये है, we are given two hour glasses. Hour glasses समझते हो ना यार, ये दो आवर ग्लासेस ऐसे कि एक आवर ग्लास जो है वो सेवन मिनट्स में एम्प्टी होता है और दूसरा आवर ग्लास फोर मिनट्स में एम्प्टी हो रहा होगा। एम्प्टी होने का मतलब कि जो ऊपर वाला पार्ट है आवर ग्लास का, उससे सैंड नीचे वाले पार्ट में आने के लिए इतना टाइम लेती है, ठीक है। तो बड़े वाले में लेती है वो सात मिनट और छोटे वाले में लेती है फोर मिनट। अब क्वेश्चन ये है कि हमें इन दोनों आवर ग्लासेस को यूज़ करते हुए नाइन मिनट्स का टाइम मेजर करना है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं? इसके बारे में यहाँ पे रुकिए, सोचिए, और अगर नहीं समझ में आता तो वापस आइए वीडियो पे, हम इसका आंसर अभी डिस्कस करेंगे। तो यार इसको मैं कैसे कर रही होंगी, सपोज़ अभी टाइम ज़ीरो मिनट्स हैं, ठीक है, तो मैं इन दोनों को फ्लिप कर दूंगी, दोनों आवर ग्लासेस को। अब फोर मिनट्स पे मेरा जो छोटा वाला आवर ग्लास होगा उसकी सैंड ख़त्म हो जाएगी, राइट, सारी ऊपर की सैंड नीचे आ जाएगी। तो फोर मिनट्स पे मैं क्या करूँगी, अपना छोटा वाला आवर ग्लास दोबारा फ्लिप कर दूँगी, ठीक है। जो बड़ा वाला आवर ग्लास है उसमें अभी भी तीन मिनट की सैंड जो है वो नीचे आनी बाकी होगी, वो ख़त्म होगी सेवन मिनट्स पे। सेवन मिनट्स पे क्या होगा, मेरा जो बड़ा वाला आवर ग्लास है वो पूरा एम्प्टी हो जाएगा और जो मेरा फोर मिनट्स वाला आवर ग्लास है उसमें अभी एक मिनट की सैंड रह रही होगी, right, because four to seven three minutes elapse हुए हैं, तो एक मिनट की सैंड अभी भी उसमें बची होगी।
सो एट सेवन मिनट्स मैं अपने बड़े वाले आवर ग्लास को दोबारा से फ्लिप कर दूंगी। कर दिया। अब एट मिनट पे क्या होगा, एट मिनट पे मेरा जो आवर ग्लास है छोटा वाला वो दोबारा एम्प्टी हो जाएगा और मेरा जो सेवन मिनट वाला आवर ग्लास है उसमें सिर्फ एक मिनट की अभी सैंड नीचे गिरी होगी। एट मिनट पे यार मैं क्या करूँगी, मेरा जो बड़ा वाला आवर ग्लास है ना उसको दोबारा फ्लिप कर दूंगी, इस टाइम पे छोटे वाले को नहीं बड़े वाले को ही। तो उससे क्या होगा कि जैसे कि मैंने बोला मेरे बड़े वाले आवर ग्लास में अभी एक मिनट की सैंड अभी सिर्फ नीचे गिरी होगी, तो अगर मैं उसको फ्लिप कर दूंगी तो उसको वापस नीचे आने में एक मिनट लगेगा। अभी तक हमारे आठ मिनट जो हैं वो कवर हो चुके थे और इसमें एक और मिनट मैं मेजर कर लूँगी कि जैसे ही वो सैंड नीचे आ जाएगी एक मिनट वाली, तो मैं कह सकती हूँ कि मेरा एक और मिनट इलैप्स हो चुका है। तो ऐसे एट प्लस वन हो जाएगा नाइन, एंड दैट्स हाउ हम नौ मिनट यहाँ पे इन दोनों आवर ग्लासेस को यूज़ करके मेजर कर पा रहे होंगे। So this is a very famous brain teaser and I hope आप लोगों को समझ में आया।
और Brain Teasers हमने नीचे पीडीएफ में ऐड कर रखे हैं along with more questions on pseudo code and flowchart, तो उनको ज़रूर ट्राई करना है यार। And that's all for this video. Thanks for watching, bye bye, take care.